हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे, ये देखिए laptop की जो स्क्रीन टूटी हुई है इसको हम चेंज करेंगे। सबसे पहले laptop को स्विच ऑफ कर लेना है, फिर इसके बेस पे दस स्क्रूज दिए हुए हैं, इसको हम खोल लेंगे। एक अच्छे magnet वाला SCREWDRIVER ले लीजिए। इस मॉडल में जो मदरबोर्ड है वो टच पैड पे फिक्स है, सो जो बेस है ये बाहर की तरफ निकलेगा। इस मॉडल की हमने स्क्रीन चेंज करनी है। इस वीडियो में हम सिर्फ आपको ये दिखाएंगे कि स्क्रीन को कैसे खोलते हैं। जो पार्ट टू में हम आपको दिखाएंगे कि स्क्रीन को कैसे फिक्स करते हैं। ये आप देख सकते हैं इसके जो ये चार स्क्रूस हम खोल रहे हैं, ये आगे वाले चार स्क्रूस ये छोटे होते हैं और बाकी वाले स्क्रूस थोड़े लंबे होते हैं। अभी हमने ओपनर की मदद से बेस और टच पैड के बीच में गैप है उसमें ओपनर को डाल के बेस के प्लास्टिक के लॉक्स अनलॉक करके बेस को निकाल लेना हमने। ये आप देख सकते हैं, ये इसकी Battery है, ये दो स्पीकर्स लगे हुए हैं, ये सीपीयू फ़ैन है, ये वाईफाई कार्ड है, ये प्रोसेसर हीट सिंक और ये M dot two S S D, ये रैम है, इनबिल्ट रैम लगी हुई है इसमें। सबसे पहले हम Battery की केबल को स्लाइड करके निकाल लेंगे। ये देखिए सीमो सेल भी है इसमें। हमने फिर डिस्प्ले केबल है, इसको हम डिस्कनेक्ट करेंगे। सबसे पहले अनलॉक कर लेंगे, फिर डिस्प्ले केबल को निकाल लेना है। ठीक ऐसे ही जो वाईफाई एंटीने की केबल है इसको हमने ऊपर की तरफ खींच के फ़ैन के साइड के जो क्लिप्स बने वहाँ से निकाल के अलग कर लेना है। ये एक्चुअली स्क्रीन की तरफ होती है, इसलिए अभी हमने हिंज के दोनों साइड पे दो दो स्क्रू से इनको खोल लेंगे। जो ये केबल्स होती है ये पैनल के साथ ही होती है, स्क्रीन वाले पैनल के साथ। सो अभी हमने पैनल को अलग करना है मदरबोर्ड से। अभी हमने जो हिंज है इसे धीरे से ऊपर उठाना है, नीचे से पकड़ के ऊपर उठाना है ताकि स्क्रीन ना ऊपर खींचो। अभी हमने धीरे से जो मदरबोर्ड और टच पैड को अलग कर लेना है पैनल से। ये देखिए अलग हो गया। अभी हमने जो ऊपर का बीजल लगा है इसे हम ओपन करेंगे। जो ये बीजल है ये डबल टेप से स्टिक की होती है, ये चारों साइड से डबल टेप लगी होती है इस पर। तो जब हम पहली बार निकालेंगे थोड़ा सा प्रॉब्लम आएगा निकालने में, मीन्स थोड़ा टाइट होता है। आपने ध्यान रखना कि ये बीजल टूटे ना। धीरे धीरे आपने अनलॉक करके इसे खींच लेना है। जैसे जैसे अनलॉक करेंगे आपको इसकी साउंड भी सुनाई देगी। आप चाहे फिंगर टिप की मदद से भी धीरे धीरे इसे निकाल सकते हैं। सभी साइड से इसे ऐसे ही करना है।
ये जो नीचे बीजल का कवर होता है, इसको भी हम ओपनर डाल के अनलॉक कर लेंगे नीचे वाली साइड से, फिर ये बीजल के साथ ही निकल जाएगा। एकदम ध्यान से निकालना कि बीजल डैमेज ना हो। ये आप देख सकते हैं चारों तरफ इसके डबल टेप लगी हुई है, जो कि हमने बाद में निकाल के नई वाली डबल टेप इस पर लगाएंगे। अभी हम आपको दिखाते हैं जो ये स्क्रीन है इसको कैसे निकालना है। इसके दोनों साइड में डबल टेप लगा के स्टिक की होती है। ये आप देख सकते हैं इसके ऊपर ब्लैक ब्लैक सी एक टेप बनी है। इसको हमने धीरे से पकड़ के ऊपर की तरफ ही खींचना है, फिर ये पूरी टेप जो स्क्रीन के नीचे लगी होगी ये पूरी टेप की टेप बाहर निकल आएगी। ये देखिए, इसे आपने धीरे से ऐसे खींची जाना है, ये टूटे ना, अगर टूट गई फिर वो आपकी टेप वहाँ पे फिनिश हो जाती है, फिर आपको कोई केमिकल से इसे खोलना पड़ेगा। ये देखिए हम कैसे निकाल रहे हैं, ये सारी टेप निकल रही है बाहर को। ये देखिए, ये देखिए, ये सारी डबल टेप लगी हुई है। ऐसे ही दूसरी साइड में भी आप देख सकते हैं, इसमें भी ऊपर ब्लैक का ब्लैक ब्लैक डबल टेप बनी होगी। कई मॉडल्स में नीचे की तरफ होती है, कईयों में ऊपर की तरफ होती है, साइड में नहीं होगी, ये सिर्फ ऊपर या नीचे होगी। इसे आपने ध्यान से पकड़ के खींचना, टूटे ना, बस इस चीज़ का ध्यान रखना, नहीं तो वो बीच में रह जाती है, फिर आपको केमिकल से निकालना पड़ेगा। धीरे धीरे इसे आपने निकाल लेना है। देखिए अभी हम देखो स्क्रीन को ऐसे ही आगे करेंगे, ये बाहर निकल जाएगी। ये देखिए अभी जो इसके नीचे डिस्प्ले केबल है, इसके ऊपर एक लॉक टाइप बना होगा, जस्ट हमने वो लॉक को ऊपर करना है और लॉक को पकड़ के नीचे स्लाइड कर देना है ताकि डिस्प्ले केबल डिस्कनेक्ट हो जाए डिस्प्ले से। ये हमारी फुल एच डी डिस्प्ले है 15.6 साइज़ की। सो हम सेम ऐसी ही डिस्प्ले को इंस्टॉल करेंगे इसमें।
ये हमारी नई वाली डिस्प्ले है। इसको जस्ट हमने सबसे पहले डिस्प्ले केबल को कनेक्ट करना है। जो लॉक ऊपर बना हो उसे पकड़ के केबल को स्क्रीन के साथ कनेक्ट करना है स्लाइड करके। स्लाइड करके कनेक्ट करके जो लॉक बना है उस लॉक को उस कनेक्टर के ऊपर कर देना ताकि वो डिस्प्ले केबल लूज़ कनेक्शन ना रहे उसका। मीन्स कभी केबल खींची जाए तो वो निकले ना, केबल डिसकनेक्ट ना हो जाए ऑटोमेटिकली। अभी हमने इसको जस्ट ऊपर रख के एक बार इसका डिस्प्ले चेक कर लेना है, मदरबोर्ड को ऊपर रख के। इसको जस्ट ऐसे ही रखना है, मीन्स हमने फ़िलहाल इसको टाइट नहीं करना, जस्ट ये डिस्प्ले केबल मदरबोर्ड के साथ कनेक्ट कर देनी है। इसको अंदर डाल के फिर ऊपर से लॉक कर देना है। फिर जो बैटरी की केबल है इसको हमने स्लाइड करके कनेक्ट कर लेना है। फिर हमने एक बार स्विच ऑन करके चेक कर लेना है कि डिस्प्ले प्रॉपर दे रहा है कि नहीं दे रहा है। ये देखिए कीबोर्ड्स में बैकलाइट लाइट आ गई, ये डिस्प्ले भी आ गया है। अभी हम नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाएंगे कि ये डिस्प्ले कैसे फिक्स करते हैं। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और वीडियो के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए नई नोटिफिकेशंस के लिए। लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए अगर आपको इससे कोई मदद मिली हो।